जय जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से आपके दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, रविवार 20 अक्टूबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा, आइए जानने का प्रयास करते हैं। उससे पहले बात करते हैं आज के पंचांग के बारे में। आज रविवार 20 अक्टूबर 2024, कार्तिक कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय छः बज के पच्चीस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त पाँच बज के छियालीस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन वृष राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि वृष होगी। बात करेंगे आज के मुहूर्तों की। ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के चौवालीस मिनट से सुबह पाँच बज के पैंतीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के तैंतालीस मिनट से बारह बज के अट्ठाईस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा एक बज के उनसठ मिनट से दो बज के पैंतालीस मिनट तक। आज के दिन अमृतकाल का समय रहेगा तीन बज के बत्तीस मिनट सुबह से लेकर इक्कीस अक्टूबर को पाँच बज के इक्कीस मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी अच्छे कार्य की शुरुआत कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा शाम चार बज के इक्कीस मिनट से शाम पाँच बज के छियालीस मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती है। अब आइए जानते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन आप काफ़ी सकारात्मक महसूस करेंगे। आज घर का माहौल बेहतर रहेगा। परिवार के साथ आज का दिन काफ़ी मज़ेदार रहेगा। ऑफिस में आज आपको कोई मुश्किल काम सौंपा जा सकता है। ऐसे में आप कुछ बदलाव आप ऐसे में आप कुछ दबाव में रहेंगे। दूसरी ओर यदि व्यापारी अच्छा मुनाफा नहीं कमा रहे हैं तो आपको धैर्य रखना होगा। जल्द ही स्थितियों में सुधार होगा। पैसों के मामले में आज का दिन काफ़ी महंगा रहने वाला है। अगर आप बड़ा खर्च करने की सोच रहे हैं तो अपने बजट को ध्यान में रखने की सलाह दी जाती है। साथ ही घर हो या काम पर हो, पर आप अपनी आज सभी जिम्मेदारियों को पूरा करने का प्रयास करेंगे। सरकारी कर्मचारियों को आज कार्यालय में थोड़ा सावधान रहने की सलाह दी जा रही है। आज छोटे-छोटे कार्यों पर भी ध्यान देना चाहिए। जरा सी लापरवाही से बड़ा नुकसान हो सकता है। खाद्य व्यवसाय करने वाले जो सिंह राशि के जातक हैं उनको आज अच्छा आर्थिक लाभ हो सकता है। पारिवारिक जीवन में स्थिति बेहतर रहेगी। यदि आप आज अपने जीवन साथी से परेशान हैं तो आपको अपने प्रिय के पक्ष को समझने की कोशिश करने की ज़रूरत है। गुस्सा और घमंड आपके रिश्ते को खराब कर सकता है। आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी। सेहत का ध्यान आपको जरूर रखना होगा। कार्य क्षेत्र में आज आपको कड़ी मेहनत करने की सलाह दी जा रही है। आज आपके अतिरिक्त काम भी करना पड़ सकता है। व्यवसायियों को विशेष रूप से अपनी व्यवसायिक योजनाओं को ध्यान से लेने की आवश्यकता है। अगर आप कोई नया काम शुरू करने की सोच रहे हैं तो दिन आपके लिए ठीक है। आज आप पूरे आत्मविश्वास और मेहनत के साथ अपने लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रयास करेंगे और आपको निश्चित रूप से अच्छी सफलता भी मिलेगी। आर्थिक स्थिति में बेहतर सुधार संभव है। आज धन लाभ के योग बन रहे हैं। हालांकि आपको वित्तीय मामलों को लेकर सावधान रहने की सलाह दी जाती है। पारिवारिक जीवन में स्थिति अनुकूल रहेगी। परिवार के सदस्यों के साथ आपके संबंध मजबूत होंगे। स्वस्थ रहने के लिए खान पान पर विशेष ध्यान रखें। सिंह राशि के दोस्तों, अगर आज कार्य क्षेत्र में कोई समस्या आ रही है तो उसे शांति और समझदारी से सुलझाएं। जल्दबाजी और गुस्से में कोई ऐसा काम न करें जिसके लिए आपको बाद में पछताना पड़े। व्यापारियों को आज काम कम लाभ मिल सकता है। साथ ही आज परिवार के साथ अधिक समय बिताएं। आज आपको जीवन साथी के साथ अपने विचार साझा करने का अवसर भी मिल सकता है। सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन कुल मिलाकर आपका ठीक ठाक कहा जा सकता है। व्यापारियों के लिए आज का दिन अच्छा है। अगर आपका पैसा लंबे समय से कहीं फंसा हुआ है तो आज मिलने की प्रबल संभावना है। अगर आप ऑफिस में किसी महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो आपको अपने सहकर्मियों का भी सहयोग मिलेगा। आर्थिक स्थिति सामान्य से बेहतर रहेगी। साथ ही किस्मत से ज़्यादा कुछ चाहिए। पारिवारिक जीवन में कुछ सुख शांति बनी रहेगी। माता पिता का आशीर्वाद होगा और जीवन साथी से परेशानी थोड़ी हो सकती है, लेकिन ही जल्द ही सब कुछ सामान्य नजर आएगा। घर का माहौल आज ठीक नहीं रहे, ठीक रहेगा। बड़ों के साथ अपना व्यवहार ठीक रखने की कोशिश करें और कार्य क्षेत्र में राजनीति करने से दूर रहने की सलाह दी जाती है। कुछ लोगों को आपकी सफलता से जलन हो सकता है। छोटे व्यापारियों को आज अपेक्षित लाभ मिलेगा। वहीं दूसरी ओर बड़े कारोबारियों को चुनौतियों का सामना भी करना पड़ सकता है। सोच समझकर धन खर्च करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा और क्रोध और तनाव से बचने की सलाह दी जाती है। तो सिंह राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय श्री राम।